नमस्ते दोस्तों, welcome you all to our channel study2thepoint। मैं YASH BHATNAGAR आज आपके साथ डिस्कस करूंगा red eared turtle के बारे में। ये किस जगह थ्रेट बनता जा रहा है और ये किस जगह का TURTLE है और रिसेंटली इसका न्यूज़ में इतना क्यों डिस्कशन हो रहा है इसके बारे में, और ये एक तरीके का invasive species के रूप में हर जगह थ्रू आउट द वर्ल्ड क्यों देखा जाता है। कहीं कहीं तो दोस्तों ये जो आपको स्क्रीन पे दिख रहा है ये जो TURTLE है ये बैन भी है, इलीगल है पोर्ट करना एक जगह से दूसरी जगह। सो दोस्तों ये न्यूज़ में है क्या, ये आइए इसके बारे में डिटेल में जानते हैं। और दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें जो भी UPSC, स्टेट PSCs और अन्य जितने भी class A class B officer के जो एग्जामिनेशन होता है उनके प्रिपरेशन कर रहे हैं, इवन बैंकिंग। दोस्तों ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है for your UPSC 2021। So let's begin this detail. So recently red eared slider turtle, an invasive species, poses a major threat to the Kerala biodiversity of waterbodies. तो रिसेंटली दोस्तों Kerala waterbody में ये नया स्पीशीज जो है, जो red eared slider turtle है, इसको देखा गया है और ये ज़्यादा मात्रा में वहाँ पे एक्वेटिक लाइफ को, वहाँ पे जो नेचुरल एनवायरनमेंट है उसे चेंज कर रहा है, इसीलिए इसे वहाँ पे invasive species के नाम से भी जाना जा रहा है। सो, दोस्तों ये मैं हूँ, आप मेरे बारे में गो थ्रू हो सकते हैं। अगर आपको इस लेक्चर की पीडीएफ डाउनलोड करनी है तो आप हमारे टेलीग्राम के इस चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं, प्लस इंस्टाग्राम और Facebook पे हमसे जुड़ सकते हैं अगर आपको डेली CURRENT AFFAIRS से जुड़े रहना है। दोस्तों अगर हम इस red eared slider के बारे में जानें तो इसका साइंटिफिक नेम है Trachemys scripta elegans. इसको दूसरे अन्य नामों से भी जाना जाता है जैसे कि red eared terrapin, terrapin, red eared slider turtle, red eared turtle, slider turtle और WATER slider turtle. ये दोस्तों पॉपुलर है यूनाइटेड स्टेट में, ये पेट के रूप में लोग बाग अपने पास रखते हैं और मेक्सिको और यूनाइटेड स्टेट्स के बीच में ये पाया जाता है मेजरली। दोस्तों रेड ईयर्ड जो slider turtle है, it is also native to the south United States and northern Mexico as I told you, and become established in other places because of the pet releases and also the invasive species in many areas. So दोस्तों red eared slider is included in the list of world 100 most invasive species published by the International Union for Conservation of Nature. तो दोस्तों ये जो slider turtle है ये स्टिल और वार्म WaterBodies में रहने में, रहने के जाने जाते हैं, रहने में जाने जाते हैं और ये उन 100 प्रमुख invasive species में एक है जो कि आईयूसीएन के द्वारा जो लिस्ट जारी की जाती है जिसमें पता चलता है कि कौन से स्पीशीज मोस्ट इन्वेजिव है। दोस्तों आइए इसके बारे में और डिटेल में जानते हैं। इनको साथ ही साथ एक इन्वायरमेंटल थ्रेट या हम कहें, मेजर थ्रेट के रूप में भी देखने, देखा जाता है। क्यों? क्योंकि ये बहुत जल्दी मैच्योर हो जाते हैं और बड़े हो जाते हैं और जो इनका रिप्रोडक्शन होता है दोस्तों, इनका जो ऑफ, ऑफस्प्रिंग होते हैं ये भी बड़े एग्रेसिवली, ज़्यादा मात्रा में होते हैं और बड़े एग्रेसिव इन नेचर होते हैं। साथ ही साथ दोस्तों ये पेड़ जो एक्वेटिक प्लांट्स हैं और साथ ही साथ जो एनिमल्स एक्वेटिक एनिमल्स हैं उनको भी अपना शिकार बनाते हैं, जैसे कि फिशेज हो गए और जो रेयर फ्रॉग्स हो गए उनके बारे में।
In places like Australia and European Union, it is illegal to import and keep them, uh, keep these turtles. So दोस्तों ऑस्ट्रेलिया और यूरोपियन यूनियन ने तो इस TURTLE को अपने पास रखने के लिए एक इलीगल घोषित कर रखा है और बैन लगा रखा है। सो दोस्तों invasive species जो मैं इतनी बार बोल चुका हूं, तो invasive species होती क्या है दोस्तों? ये उस तरीके की चीज़ होती है और ये चीज़ क्या है, ये लिविंग ऑर्गेनिज्म हो सकता है किसी भी फॉर्म में, either amphibian, plant, insect, fish, fungus, bacteria, even organism, seeds, eggs और anything that can cause the harm to the ecosystem. तो दोस्तों ये हमारे इकोसिस्टम को हार्म पहुंचा सकते हैं। जो भी लिविंग ऑर्गेनिज्म है एक जगह से दूसरे जगह अगर इन्हें ट्रांसपोर्ट करके या किसी भी अन्य तरीके से ये पहुंच जाते हैं और बड़े जल्दी से उस एनवायरनमेंट में ढाल लें अपने आप को, ठीक है, उस एनवायरनमेंट को पूरी तरीके से अडेप्ट कर लेते हैं, इसीलिए ये invasive species कहलाते हैं। क्योंकि ये जो वहाँ का नेचुरल एनवायरनमेंट होता है, नेचुरल जो वहाँ के स्पीशीज़ होती हैं उनको भी धीरे धीरे करके एक्सटेंड करना शुरू कर देते थे। They possesses the phenotypic plasticity, the ability to adopt the environmental stress, as I told you. So दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो प्लीज लाइक करें, शेयर करें और ज़रूर से ज़रूर कमेंट करें, अपने सुझाव दीजिए दोस्तों, और अपने दोस्तों तक ज़रूर ये वीडियो पहुंचाएं जो भी इन अन्य एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन कर रहे हैं। So thank you everyone.